हेलो गाइज, नमस्कार। मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चंस को, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जो कि आपके एग्ज़ाम पैटर्न पे है। ठीक है, आप लोग इन 25 के 25 प्रश्नों को सॉल्व कीजिएगा और देखिएगा कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। ठीक है, और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। चलिए, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर देंगे तो जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न जो है वो है, निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हमको बताना है कि जातिवाचक संज्ञा इसमें से नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, जवान जो है आपका ये जातिवाचक संज्ञा है। ठीक है, बालक ये भी जातिवाचक संज्ञा है, ये भी आपका मनुष्य है, ये भी जातिवाचक संज्ञा है। ठीक है, इसमें एक ऑप्शन नंबर 3 जो है सुंदर, ये जातिवाचक संज्ञा नहीं है। ये कौन सी संज्ञा है? तो ये भाववाचक संज्ञा है। क्या है? भाववाचक। ठीक है, क्या है? भाववाचक संज्ञा है। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं? ठीक है, तो सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं? सर्वनाम पहली बात तो हम जान लेते हैं क्या कहलाता है, किसे कहते हैं हम लोग सर्वनाम। तो सर्वनाम उसे कहते हैं, आप इंग्लिश में आपने सुना होगा प्रोनाउन, ठीक है, और उसी को हम हिंदी में बोलते हैं सर्वनाम, यानी कि वह शब्द जो किसी संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाए। ठीक है, यानी कि किसी व्यक्ति के, किसी स्थान के, नाम के स्थान पर जिस शब्द का प्रयोग करते हैं उसको हम बोलते हैं सर्वनाम। ठीक है, नाम के स्थान पे हम जो संबोधन करेंगे वो कहलाएगा सर्वनाम। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं, तो सर्वनाम के 6 प्रकार होते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पहला प्रकार होता है पुरुषवाचक, दूसरा होता है निश्चयवाचक, तीसरा होता है अनिश्चयवाचक, चौथा होता है संबंधवाचक, पांचवा होता है प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है, और छठवां होता है निजवाचक सर्वनाम। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूं कि आप ये सब याद रखेंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से लोटा शब्द है। ठीक है, लोटा आपने कई बार सुना होगा, घर में भी आपके होगा, बहुत बार लोग प्रयोग करते हैं।
इस शब्द को, ठीक है। तो लोटा जो है ये तत्सम शब्द है या तद्भव शब्द है या देशज है या विदेशज है, ठीक है। हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्त वो है देशज, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कन्यादान में कौन सा समास है, ठीक है। तो कन्यादान में कौन सा समास है, यानी कि यहाँ पर देखिए इसके बीच में एक कारक चिन्ह छुपा हुआ है, यानी कि लोप हो गया है उसका, ठीक है। कन्या का दान, ठीक है, कन्या का दान, ये अगर हम इसको तोड़ेंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर इस शब्द में, इस शब्द में किसका लोप हुआ है, का का। का एक क्या है, ये कारक चिन्ह है, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे सीधे क्या हो गया है, इसका लोप हो गया है और यहाँ पर कन्यादान बन गया है। तो ये ऐसा किसमें होता है, ऐसा होता है तत्पुरुष समास में, ठीक है। कहाँ पर, तत्पुरुष समास में। जैसे राजकुमार, ठीक है, अगर इसको हम तोड़ेंगे तो राजा का कुमार होता है और राजकुमार के अंदर किसका लोप हुआ है, का का लोप हुआ है। जैसे राजा का कुमार होता है, ठीक है, क्या होता है, राजा का कुमार। तो यहाँ पर अगर हम लोप कर दें का का तो क्या बन जाएगा, राजकुमार बन जाएगा। क्या बन जाएगा, राजकुमार बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये याद रखना है, इस तरीके का जब भी सिचुएशन दिखे तो वहाँ पर क्या होता है, तत्पुरुष समास होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो प्रश्न है मुख दर्शन में कौन सा समास है, ठीक है। तो आपने, आपको मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जहाँ पर योजक चिन्ह लगा हो, दो शब्दों के बीच में योजक चिन्ह लगा हो, वहाँ पे क्या होता है, तो वहाँ पर द्वंद्व समास होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं, आप लोग गलत कर देते हैं। यहाँ पे क्या है, मुख दर्शन है, मतलब उन शब्दों के बीच में द्वंद्व भी होना चाहिए। यहाँ पर द्वंद्व नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मुख दर्शन यानी कि मुख का दर्शन करना है, ठीक है, मतलब कि मुंह देखना है किसी का, ठीक है। तो मुख दर्शन है, तो यहाँ पर शब्दों में द्वंद्व नहीं है। तो शब्दों में द्वंद्व भी होना चाहिए द्वंद्व समास के लिए, और योजक चिन्ह हो, ठीक है, तो वहाँ पर द्वंद्व समास होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, मुख दर्शन है, मतलब मुख का दर्शन, ठीक है। अगर इसको हम सही से अगर विस्तार करेंगे तो क्या हो जाएगा, मुख का दर्शन हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, मुख का दर्शन। तो इस शब्द में, मुख दर्शन में का का विलोप हुआ है, ठीक है। क्या हुआ है, यहाँ पर इसका, इसको क्या कर दिया गया, विलुप्त कर दिया गया है। यानी कि ये जो यहाँ पर जो लक्षण दिखा रहा है, ये दिखा रहा है तत्पुरुष समास का, ठीक है। तत्पुरुष समास में ही तो आपने पढ़ा है कि वहाँ पर क्या होता है, कारक चिन्हों का लोप हो जाता है, ठीक है। जैसे मुख का दर्शन है तो का का विलोप हो जाएगा और मुख दर्शन बन जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं।
निम्न में से स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक है। तो हमको यहाँ पर बताना है कि स्वर संधि का उदाहरण क्या है, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए, दिग्विजय है, सद्गुण है, दिग, दिग्गज है और राजेंद्र है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बन रहा है वो बन रहा है ऑप्शन नंबर फोर, स्वर संधि, ठीक है। राजेंद्र है ना, ये कैसे बन रहा है, तो राजा प्लस इंद्र होता है इसका। अगर हम विच्छेद करेंगे तो राजा और धन इंद्र, ठीक है, क्या होता है, इंद्र होता है। और इसको अगर हम जोड़ें तो क्या बन जाता है, राजेंद्र बन जाता है। इसमें स्वरों का संधि होती है, स्वरों की संधि होती है जब दोनों यहाँ यहाँ से आ स्वर मिलता है और यहाँ से ई स्वर मिलता है तो क्या बन जाता है, ए बन जाता है, ठीक है। क्या बन जाता है, ए बन जाता है। यानी कि स्वरों में क्या उत्पन्न उत्पन्न हो जाता है, तो नया स्वर बन जाता है, ठीक है, जब आ और ई मिली तो, ठीक है। तो यहाँ पर स्वर संधि हो गई, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो प्रश्न है निम्न में से शुद्ध वर्तनी है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है, दौर्बल्य, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वर्तनी की दृष्टि से यानी कि ये शुद्ध शब्द इसमें से कौन सा है, तो यहाँ पे देखिए सन्यासी ये भी गलत है, सन्यासी ये भी गलत है, ये भी सन्यासी ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सन्यासी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि मूर्धन्य किसे कहते हैं, ठीक है। तो मुंह के छत के भीतर की ऊपरी छत का अगला भाग, ठीक है, अगला भाग, ऊपरी छत का जो अगला भाग होता है, अगर जीभ वहाँ पर टच होती है, वहाँ से अगर कोई उच्चारण हम करते हैं तो वहाँ से ध्वनि आती है, तो वो मूर्धन्य ध्वनियाँ कहलाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप बोल के देख लीजिए, ऐसा अगर इसके साथ में, किसके साथ में हो रहा है, ग और घ, ये तो ये कौन से हो गए, ये कंठ ध्वनियाँ हो गई, ठीक है। ग और घ ये कंठ ध्वनियाँ हो गई, ठीक है। और ज और झ, ज झ, ज झ, ये बोल के देखिए, ये तालु से आवाज़ निकल रही है, ठीक है, तालव्य, ठीक है। उसके बाद ड और ढ, ये कहाँ से निकल रही है, ये हमारे मुंह के छत के ऊपर की ऊपरी छत का अगले भाग से ये आवाज़ निकल रही है, ड और ढ बोल के देख लीजिए, ठीक है। तो ये मूर्धन्य हो गया, क्या हो गया, ये मूर्धन्य ध्वनि हो गई, ठीक है, मूर्धन्य व्यंजन हो गया, ठीक है। और प और फ को बोल के देख लिए तो प और फ जब बोलते हैं तो ओठ से आवाज़ निकलती है, इसको हम बोलते हैं ओष्ठ ध्वनियाँ, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, किससे हुआ है, तो हिंदी भाषा का जन्म तो ये हुआ है ऑप्शन नंबर वन यानी कि अपभ्रंश से, ठीक है, किससे, अपभ्रंश से। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, ठीक है। तो इसमें देखिए कन्नौजी हिंदी के अंतर्गत आती है, बांगरू हिंदी के अंदर अंतर्गत आती है, अवधी भी हिंदी के अंतर्गत आती है, ठीक है। एक तेलुगु जो है हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
जो दूसरों के सहारे जीवित रहें, ठीक है, जो दूसरों के सहारे जीवित रहते हैं उनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? परोपजीवी बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, स्थावर का विलोम शब्द होता है, तो स्थावर का जो विलोम शब्द होता है वो होता है जंगम, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, हेय का विलोम शब्द होता है, तो हेय का विलोम शब्द क्या होता है? तो हेय का विलोम शब्द होता है ग्राह्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? ग्राह्य, ठीक है, ग्राह्य। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, महान का विलोम शब्द है और इसका विलोम शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, क्षुद्र होता है, ठीक है, क्या होता है? क्षुद्र होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, टस से मस न होना का अर्थ है, ठीक है, तो टस से मस न होने का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है अनुनय विनय से ना पसीजना, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न है कच्चे घड़े पानी भरने का अर्थ है, क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा वो है ठीक ढंग से काम न करना, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, फिसल पड़े तो हर गंगे का अर्थ है, ठीक है, मतलब फिसल पड़े तो हर गंगे, ठीक है, इसका अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ जो होगा वो होगा मजबूरी में काम पड़ना, ठीक है, मजबूरी में काम पड़ना, ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न है, नीम हकीम खतरे जान, ठीक है, इसका अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ है अल्प विद्या भयंकर। क्या होता है? अल्प विद्या मतलब कि कम विद्या जो होती है वो भयंकर होती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं, तो चौपाई में कितनी मात्राएं होती हैं? तो सोलह सोलह मात्राएं होती हैं प्रत्येक चरण में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए में कौन सा अलंकार? जहाँ पर वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है, क्या होती है? वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है तो उसको हम बोलते हैं अनुप्रास अलंकार, यानी कि वहाँ पर क्या होता है? अनुप्रास अलंकार होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निराला को कैसा कवि माना जाता है? तो निराला जो है कैसे कवि थे? ये क्रांतिकारी कवि थे। कैसे कवि थे? क्रांतिकारी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से हिंदी गद्य का जन्मदाता कहा जाता है, किसको कहा जाता है? तो वो है भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है? तो किस कार्य के लिए, किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है? तो ये दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में, ठीक है, किसके क्षेत्र में? तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? तो रामचरितमानस जो है वो अवधी भाषा में लिखी गई है। किसमें? अवधी भाषा में लिखी गई है, ठीक है।